Hello students, आज हम Algebra का एक important topic rank of matrix को डिस्कस करेंगे। स्टूडेंट, इस वीडियो के अंदर हम इसे Minor Method या फिर डिटर्मिनेंट मेथड से rank of matrix को निकालेंगे। तो सबसे पहले हम rank of matrix को थोड़ा समझ लेते हैं, इसकी डेफिनेशन के बारे में। तो सबसे पहले जो rank of matrix की डेफिनेशन है वो है a non zero matrix A, कोई नॉन जीरो Matrix आपको ए दी गई है of order m by n, उसके ऑर्डर भी दिया गया है जो कि आपका एम क्रॉस एन है, is said to be rank r। तो उसका रैंक are कब होगा? If it has at least one non zero minor of order r, कि कम से कम उसके पास एक नॉन जीरो ऑर्डर are का माइनर होना चाहिए। और एवरी माइनर ऑफ ऑर्डर, जो इसका सेकंड है आपका, जो सेकंड इसका जो इसकी डेफिनेशन में सेकंड पार्ट है इसका, every minor of order r plus one of A if any is zero. और अगर किसी Matrix का रैंक are है तो आर प्लस वन वाला जो ऑर्डर वाला माइनर होगा वो क्या होगा, उस Matrix का जीरो होगा। तो स्टूडेंट, Matrix की जो हमने ये rank of matrix की डेफिनेशन तो पढ़ ली और इसको थोड़ा सा समझा भी, लेकिन अगर हम इसको एग्जाम्पल से और ये माइनर्स सब Matrix ये आपको थोड़ा सा यहाँ पे समझ में आना चाहिए। मान लीजिए फिर इस मैट इस इसी जो आपने ये अभी डेफिनेशन पढ़ी इसको हम एक बार फिर दोबारा से फिर रीड करेंगे, क्योंकि फिर ये मुझे लगता है आपको और बढ़िया क्लियर हो जाएगी। तो मान लीजिए आपके पास ये वन फाइव सिक्स एक थ्री बाई थ्री में Matrix लिख लेती हूँ, थ्री फोर सेवन कोई भी Matrix मैंने एज it is ये कोई भी उतार ली यहाँ से, ये आपकी थ्री बाई थ्री इसका ऑर्डर है इस Matrix का। अब मान लीजिए मुझे इसके रैंक की बात की जाती है, सॉरी सबसे पहले तो बात करते हैं सब Matrix क्या होती है। सब Matrix वो Matrix होती है जिसके अंदर आप क्या करते हैं, या तो कोई ना कोई रो या कोई कॉलम उस Matrix में से डिलीट कर देते हैं, या फिर दोनों ही, या तो रो डिलीट करके बनाए या कॉलम डिलीट, या फिर बोथ, रो भी डिलीट करते हैं कॉलम भी डिलीट करते हैं और उससे छोटी Matrix बनाते हैं। लाइक मैंने क्या किया यहाँ पे वन थ्री फाइव फोर इसको निकाला, तो ये क्या है, इसकी सब Matrix है। और अगर ये जो सब Matrix हमें दी हुई है, जैसे कि इसको तो हमने क्या बोल दिया यहाँ से सब Matrix, और अगर कोई सब Matrix है तो अगर इसका हम डिटर्मिनेंट निकाल देते हैं तो उसको इस ऑर्डर का क्या, इस Matrix का क्या बोलते हैं, माइनर बोलते हैं। तो अब स्टूडेंट मान लीजिए मैं इसका डिटर्मिनेंट निकालती हूँ, वन मल्टीप्लाई बाय फोर और फाइव थ्री जा कितना हो जाएगा फिफ्टीन, इसका जो आंसर आता है कितना आता है माइनस ट्वेल्व आता है। तो स्टूडेंट हम जब भी किसी स्क्वायर Matrix की बात करते हैं, यानी कि जब डिटर्मिनेंट की बात होती है तो हम क्या करते हैं, डिटर्मिनेंट हमेशा स्क्वायर Matrix का निकालते हैं। तो मान लीजिए मैंने ये सब Matrix लिखी और डिटर्मिनेंट अगर हम किसी भी स्क्वायर सब Matrix का, मतलब जो Matrix है उससे छोटी अगर हम कोई डिलीट करके रो या कॉलम डिलीट करके सब Matrix बनाते हैं, स्क्वायर Matrix बनाते हैं और उसका अगर डिटर्मिनेंट निकालते हैं तो उसे हम क्या बोलते हैं, माइनर ऑफ the matrix बोलते हैं। तो इस इस केस में क्या होगा, ये आपका क्या होगा, माइनर होगा किसका, Matrix ए का। तो स्टूडेंट मुझे लगता है आपको सब Matrix जो कि रो और कॉलम डिलीट करके बनती है या बोथ रो एंड कॉलम एक साथ डिलीट करके बनती है, और अगर वो स्क्वायर Matrix है और उसका हम डिटर्मिनेंट निकालते हैं तो जो आ, जो डिटर्मिनेंट निकलता है वो क्या क्या निकलता है, माइनर निकलता है किसका, Matrix ए का। तो इसका स्टूडेंट जो हमने माइनर एक एक ही माइनर अभी आपने टू बाई टू जो ऑर्डर की निकाली है, कितना निकला है स्टूडेंट, माइनस ट्वेल्व। इसी तरीके से अगर मान लीजिए आप इन एलिमेंट्स को लेके निकालते तो ये भी टू बाई टू की एक Matrix होती जो कि स्क्वायर सब Matrix होती। इसका अगर मैं डिटर्मिनेंट निकालती तो ये भी क्या होता है, एक माइनर होता किसका, जो आपकी ए Matrix है। तो मुझे लगता है स्टूडेंट माइनर और सब Matrix ये आपको इस डिस्कशन से थोड़ा सा क्लियर हो गया होगा।
अब बात आती है आपके रैंक की बात आती है, जो अब हमने डेफिनेशन पढ़ी थी, एक बार फिर दोबारा अगर हम इसे रीड करते हैं तो मुझे लगता है अभी आपको क्लियर हो जानी चाहिए। जैसे कि आपने बोला rank of matrix क्या होता है, इसमें एक आपको नॉन जीरो Matrix दी होती है, उसका आपको ऑर्डर दे रखा है, अगर उसका रैंक are है और यहाँ पे रैंक ऑफ ए यानी कि हम इसको रो से डिनोट करते हैं which is equals to R. तो इस तरह से आपने लिखा it is at least one non zero minor of order R, मतलब किसी Matrix का अगर रैंक are है तो कम से कम एक non zero minor of order R होना चाहिए। मतलब अगर मैं कोई माइनर लिखूं और उसका डिटर्मिनेंट निकालूं तो उसका आंसर कैसा आना चाहिए, नॉन जीरो आना चाहिए। कम से कम एक तो ऐसा होना ही चाहिए जिसका कि अगर हम माइनर निकालें तो कैसा आना चाहिए, नॉन जीरो होना चाहिए। और उसका ऑर्डर क्या, it has at least one non zero minor of order R, मतलब आर ऑर्डर का कम से कम एक माइनर तो आपके पास एग्जिस्ट करना ही चाहिए। दूसरा, अगर मेरे को आर प्लस वन, मान लीजिए मैंने टू ऑर्डर का माइनर निकाला और उसका अगर आंसर आता है नॉन जीरो डिटर्मिनेंट, तो आपका क्या हो जाएगा, वो कम से कम एक माइनर एग्जिस्ट कर गया। अगर उससे एक बड़ा ऑर्डर में निकाल दो, जैसे टू ऑर्डर का निकाला, टू बाई टू Matrix लिखी, अगर मान लीजिए हम उससे एक ऑर्डर बड़ा कर देते हैं, थ्री कर देते हैं, थ्री बाई थ्री का निकालते हैं, मतलब आर प्लस वन करने का मतलब टू बाई टू था, अब कितना हो जाएगा थ्री बाई थ्री। अगर मैं निकालती हूँ, थ्री बाई थ्री ऑर्डर का माइनर निकालते हैं, उसका अगर हम डिटर्मिनेंट निकालें तो वो हर केस में क्या आना चाहिए, जीरो आना चाहिए। तो स्टूडेंट अब भी मुझे लगता है आपको कम थोड़ा सा क्लियर हुआ होगा, लेकिन minor, sub matrix, non zero minor ये कुछ क्लियर हो गए होंगे कि अगर आर ऑर्डर का, अगर आपका आर रैंक है तो कम से कम एक नॉन जीरो माइनर आपके पास एग्जिस्ट करना चाहिए, जिसका ऑर्डर क्या होना चाहिए, आर होना चाहिए, कम से कम एक, एक से ज़्यादा भी एग्जिस्ट कर सकते हैं। मतलब टू बाई टू का है तो टू बाई टू की और भी सब Matrix एग्जिस्ट कर सकती हैं जिनका कि जो अगर आप डिटर्मिनेंट निकालेंगे, माइनर निकालेंगे तो कैसा आना चाहिए, नॉन जीरो आना चाहिए। और अगर उससे बड़े ऑर्डर का हम निकालेंगे, जैसे टू ऑर्डर का है और अगर मैं थ्री ऑर्डर की निकालने शुरू करूँ माइनर्स, तो वो क्या होने चाहिए, सारे के सारे जीरो होने चाहिए। उस केस में आपका रैंक क्या होता है स्टूडेंट, are होता है। तो स्टूडेंट हम क्या करते हैं, कुछ एग्जाम्पल्स हम कर लेते हैं और एग्जाम्पल से मुझे लगता है आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। और एक और बात जो कि आपका एक इंपॉर्टेंट जो हम रैंक में डिस्कस करते हैं, rank of matrix होता क्या है, एटलीस्ट मतलब हम इसमें एक्चुअल करते क्या हैं, हम ये कोशिश करते हैं कि हम non zero rows, non zero columns निकालते हैं। किसके जरिए निकालते हैं, एलिमेंट्री ऑपरेशंस के जरिए। हम क्या कोशिश करते हैं निकालने की कि एक Matrix के अंदर number of non zero rows, number of non zero columns कितने हैं। अगर ये नहीं हो पाता तो क्या करते हैं, कभी जो हमारे आगे आने वाले जो वीडियोस होंगी जिनके अंदर हम नए मेथड सीखेंगे rank of matrix निकालने के, तो उनके अंदर हम क्या करेंगे, एलिमेंट्री ऑपरेशंस लगाएंगे और एलिमेंट्री ऑपरेशंस लगा के हम ये चेक करेंगे कि हमारे पास नॉन जीरो रोज या फिर नॉन जीरो कॉलम्स उसके अंदर कितने हैं। तो इस इसको ही हम रैंक निकालना, मतलब असलियत में जो होता है कि हम रैंक निकालना इसी को बोलते हैं कि नॉन जीरो रोज या नॉन जीरो कॉलम्स की वहाँ पे बात होगी। जैसे मान लीजिए अपने आइडेंटिटी Matrix लिखा होता वन जीरो जीरो वन, अब सबसे पहले ये देखिए कि टू बाई टू ऑर्डर की Matrix है, अच्छा जी, अब इसके अंदर हम ये देखते हैं कि इसका अगर हम एक एक ऑर्डर का माइनर क्या होगा, अगर सिर्फ इस सिंगल एलिमेंट को लिखते हैं तो ये हो जाएगा। अब ये टू ऑर्डर की है, अगर मैं इसका इस केस में डिटर्मिनेंट निकालती हूँ तो वन मल्टीप्लाई बाय वन, इसका डिटर्मिनेंट तो आपको पता है वन ही आने वाला है। इसका रैंक स्टूडेंट कितना होगा, इसका रैंक आपका कितना होगा, टू होगा, क्योंकि इसके अंदर मैं number of non zero rows की बात करती हूँ तो एक एलिमेंट यहाँ पे भी ऐसा है जो कि आपका ये जो रो है नॉन जीरो बन जाती है। इसी तरीके से यहाँ ये रो भी कैसी है आपकी, नॉन जीरो रो है, क्योंकि एक एलिमेंट यहाँ पे भी ऐसा है जो कि वन एग्जिस्ट करता है। और स्टूडेंट अगर मैं इसमें कोई भी एलिमेंट्री ऑपरेशंस लगा लूँ, कितना भी मैं कुछ भी ट्राई कर लूँगी, इस Matrix को मैं अब जीरो Matrix नहीं बना सकती, कितने भी एलिमेंट्री ऑपरेशंस में लगा लूँ, लेकिन ये एलिमेंट अब जीरो Matrix नहीं बनने वाली है। इसके अंदर दो रो या फिर हम बोल सकते हैं दो कॉलम इस तरीके के हैं जो कि आपके कैसे हैं, नॉन जीरो हैं। अगर मान लीजिए मैं रो की बात करूं तो ये दोनों ही रो कैसी हैं, नॉन जीरो हैं। तो इस केस में स्टूडेंट इसका डिटर्मिनेंट जब हम निकालते हैं, अगर हम सिंगल की बात, सबसे पहले हम डिटर्मिनेंट निकालते हैं किसी भी Matrix का, जब हम रैंक चेक करने की बात करते हैं, अगर वो स्क्वायर Matrix है तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि आप क्या निकालेंगे, उसका डिटर्मिनेंट निकालेंगे। अगर मैं इस टू बाई टू ऑर्डर की Matrix का डिटर्मिनेंट निकालती हूँ तो स्टूडेंट कितना आता है, वन आ जाता है आपके पास। अब क्या है, क्योंकि जब इसका डिटर्मिनेंट नॉन जीरो है तो इसका रैंक स्टूडेंट कितना हो जाएगा, टू, क्योंकि इसका टू बाई टू ऑर्डर का जो हमने Matrix लिख रखी है इस केस में आपका डिटर्मिनेंट क्या आ जाता है, नॉन जीरो, जो कि जीरो के इक्वल नहीं है। ये वन क्या है आपका, जीरो के इक्वल यहाँ से नहीं है। इसका मतलब स्टूडेंट इसका रैंक यहाँ से क्या हो जाना चाहिए, टू। अगर मान लीजिए इसका डिटर्मिनेंट, कोई ऐसी Matrix आपने टू बाई टू ऑर्डर की लिख रखी है जिसका कि डिटर्मिनेंट जीरो आ जाता है, फिर उस उस केस में आप उसका रैंक क्या आंसर देंगे, उस केस में आप देखेंगे कम से कम उसकी एक ऐसी रो होनी चाहिए जिसमें कम से कम एक एलिमेंट क्या हो, नॉन जीरो हो, तो आप उसका रैंक क्या देंगे स्टूडेंट, वन आंसर देंगे। क्योंकि जीरो Matrix के अलावा हर Matrix के अंदर कम से कम कोई ना कोई रो कॉलम ऐसा एग्जिस्ट करता है जिसके अंदर कम से कम एक नॉन जीरो एलिमेंट आपके पास जरूर एग्जिस्ट करता है, यानी कि वन ऑर्डर का माइनर वहां पे एग्जिस्ट करता है, तो आप उस केस में रैंक का आंसर क्या देंगे स्टूडेंट, वन आंसर देंगे। और अदरवाइज अगर आपका टू बाई टू की Matrix है और आपका डिटर्मिनेंट नॉन जीरो आता है तो इस केस में आपका रैंक क्या हो जाता है, क्योंकि दो रो ऐसी हैं या दो कॉलम ऐसे हैं जिसके अंदर आपके नॉन जीरो एलिमेंट एग्जिस्ट करते हैं, तो आपका रैंक का आंसर स्टूडेंट क्या आता है, टू आता है। तो स्टूडेंट हम और एग्जाम्पल्स कर लेते हैं, उससे मुझे लगता है आपको और भी क्लियर हो जाएगा। तो अब आपको ये समझ में आ गया कि अगर हमारे पास स्क्वायर Matrix है तो सबसे पहले हम क्या निकालते हैं स्टूडेंट, यहाँ पे डिटर्मिनेंट निकालते हैं। तो डिटर्मिनेंट अगर हम निकालेंगे यहाँ से, सबसे पहले वाला तो जीरो है, अगर हम अंदर कोई भी वैल्यू रखते हैं, क्योंकि डिटर्मिनेंट निकालना आप सीख चुके हैं काफ़ी प्रीवियस जो क्लास का आपका काम है, जीरो लिखेंगे अगर यहाँ कोई भी एलिमेंट अगर आप डालते हैं तो आंसर जो मल्टीप्लाई करके जीरो आएगा। फिर हम नेगेटिव साइन लगाते हैं, ये भी जीरो से अंदर वाले माइनस मल्टीप्लाई होंगे, ये भी जीरो होगा, तो सिर्फ आपका आंसर कहाँ से आएगा, यहाँ से आएगा। तो मैंने इसको लिखा, अब ये इसको फाइव को लिखते हो आप, कितना बचता है student, zero two one zero. तो अब स्टूडेंट क्या होगा, क्योंकि जीरो से कोई भी माइनर मल्टीप्लाई होता अंदर जीरो, ये वाला भी जीरो प्लस का फाइव, अब ये देखिएगा जीरो जीरो से मल्टीप्लाई और ये कितना हो जाता है आपका माइनस टू।
इसको आप कैलकुलेट करते हैं तो स्टूडेंट आ जाता है minus ten which is not equal to zero. इसका मतलब इस Matrix का ऑर्डर कितना था स्टूडेंट, थ्री था, और इसका जब हमने डिटर्मिनेंट निकाला तो क्या है, नॉन जीरो आया। तो इस केस में आपका रैंक ऑफ क्या बचता है स्टूडेंट, थ्री बचता है। अब जो कि हमारी डेफिनेशन थी, डेफिनेशन में देखिएगा क्या बोला गया था, लेकिन यहाँ पे अगर हम डेफिनेशन की बात करें तो डायरेक्ट ही जब आपका ये आ चुका है कि अगर आपका डिटर्मिनेंट नॉन जीरो आया तो आपको सब Matrix लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब आपको सब Matrix की इसलिए जरूरत नहीं है क्योंकि third three by three order में आपका डिटर्मिनेंट नॉन जीरो है। अगर मान लीजिए यहाँ पे जीरो आ जाता फिर उस केस में आप क्या करते, इसके माइनर्स लेते टू बाई टू ऑर्डर के, क्योंकि थ्री मैट्रिक थ्री ऑर्डर की है तो कौन से माइनर एग्जिस्ट करेंगे, टू बाई टू के। अगर फोर बाई फोर ऑर्डर की Matrix होती है तो माइनर्स कौन से ऑर्डर के एग्जिस्ट करते हैं, थ्री बाई थ्री ऑर्डर के करेंगे, टू बाई टू के करेंगे, वन बाई वन के करेंगे। लेकिन थ्री ऑर्डर की है तो कितने एग्जिस्ट करेंगे student, two by two order के करेंगे। अगर मान लीजिए वो टू बाई टू के आप जितने भी माइनर्स लेते उन सबका भी डिटर्मिनेंट जीरो आ जाता, इन that case ए का भी डिटर्मिनेंट जीरो, फिर आप जाते टू बाई टू ऑर्डर के माइनर्स में, then उन सब का भी जीरो आ जाता। फिर आप क्या कोशिश करते कि कम से कम एक एलिमेंट तो Matrix के अंदर ऐसा होना चाहिए कि जो आपका क्या हो, नॉन जीरो। तो मान लीजिए वन ही आपका एग्जिस्ट कर गया जो कि नॉन जीरो है, तो इस केस में आपका रैंक स्टूडेंट क्या हो जाता, वन आता। अदरवाइज आप डिटर्मिनेंट सबसे पहले निकालते हैं अगर आपकी स्क्वायर Matrix है तो, फिर आप टू बाई टू पे जाते हैं, then आप फिर नेक्स्ट स्टेप पे जाते हैं। अगर फर्स्ट ही केस में आपका डिटर्मिनेंट नॉन जीरो आ जाता है तो वही फिर क्या हो जाता है, आपका रैंक हो जाता है, क्योंकि यहाँ से जब आपने डिटर्मिनेंट निकाला तो क्या आया आपका minus ten which is not equal to zero. तो अब स्टूडेंट आप करेंगे अपना सेकंड एग्जाम्पल जिसमें कि आपका ऑर्डर है थ्री बाई फोर, जो कि आपका यहाँ पे स्क्वायर Matrix नहीं है। तो इस केस में स्टूडेंट आप क्या करेंगे, थ्री बाई थ्री ऑर्डर के माइनर्स निकालेंगे। तो मान लीजिए आपने फर्स्ट ही अपना माइनर लिखने की कोशिश करी, जो कि आपने लिखा, आपको सब Matrix ही लिखनी है, कोई भी आप रो और कॉलम डिलीट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ से लिखा ये वन टू थ्री और ये वाला हिस्सा जो है मैंने थ्री बाई थ्री ऑर्डर का माइनर यहाँ से लिख लिया one two zero two four two, आप कोई और भी लिख सकते थे। अब स्टूडेंट हम क्या करेंगे, इसका माइनर सॉरी डिटर्मिनेंट निकालेंगे। डिटर्मिनेंट निकालेंगे तो सबसे पहले अपना वन आता है, फिर आपके एलिमेंट्स जो बचते हैं वो बचते हैं, यहाँ से बचता है टू जीरो फोर टू, ये वाले एलिमेंट्स बचते हैं आपके टू जीरो फोर टू। फिर आपका आता है स्टूडेंट माइनस का टू, अब यहाँ से जो एलिमेंट्स बचते हैं वो लिख लीजिए आप यहाँ से one zero two two, one zero two two, फिर आपका स्टूडेंट बचता है प्लस का थ्री, और ये आपके जो एलिमेंट्स आते हैं ये बचते हैं स्टूडेंट आपके वन टू टू फोर, ये वाले जो आपके एलिमेंट्स हैं ये आप लिख लेंगे यहाँ से वन टू टू फोर। तो अब आपका काम क्या है, क्योंकि यहाँ पे अगर आपका स्क्वायर Matrix होती तो सबसे पहले आप डिटर्मिनेंट निकालते, इसका मतलब आप डिटर्मिनेंट यहाँ पे नहीं निकालेंगे। इस केस में आप थ्री बाई थ्री ऑर्डर के जितने भी माइनर्स हैं सबसे पहले आप जो माइनर निकालेंगे उसके डिटर्मिनेंट की बात करेंगे। अगर वो जीरो आता है तो देखेंगे, अगर वो जीरो नहीं आता है तो फिर आपका वही रैंक हो जाएगा, जीरो आ जाएगा तो फिर आप और माइनर्स को चेक करना शुरू कर देंगे। और अगर वही जीरो नहीं आता तो फिर क्या करेंगे, आपका डायरेक्ट वही थ्री बाई थ्री ऑर्डर की Matrix जो कि नॉन जीरो डिटर्मिनेंट आया है वही आपका माइनर हो जाएगा, वही जो ऑर्डर आएगा। तो स्टूडेंट अगर इसे हम सोल्व करते हैं तो ये कितना हो जाता है वन, और आपका टू टू जो आ जाता है यहाँ से फोर, और फोर को जीरो से करते हैं तो जीरो, ये माइनस का टू, वन जाएगा टू पे, ये भी टू बच गया, और यहाँ से आता है थ्री, फोर वन जा फोर, टू टू जो भी कितना बचता है ये बचा फोर मल्टीप्लाई करके, ये माइनस फोर और ये फोर माइनस फोर जीरो, और थ्री से मल्टीप्लाई होकर कितना हो जाएगा जीरो, और फोर से फोर कैंसिल होकर भी स्टूडेंट कितना बचता है आपका जीरो। मतलब आपने फर्स्ट ही जो अपना थ्री बाई थ्री ऑर्डर का माइनर लिया वो स्टूडेंट किसके इक्वल आ गया आपका जीरो के इक्वल। मतलब अब आपको अपना कोई और थ्री बाई थ्री ऑर्डर का इसी Matrix में से आप चूज करेंगे, मतलब कुछ ना कुछ रो या कॉलम डिलीट करके सब Matrix चूज करेंगे, then फिर उसका डिटरमिनेंट निकालेंगे। तो अब हम उसकी बात कर लेते हैं यहाँ पे। अब स्टूडेंट हम क्या करते हैं, इसे यहाँ से हटा लेते हैं क्योंकि ये जीरो आ चुका है, तो अब इसका हमारे लिए कोई काम नहीं है। अब हम दूसरे वाले चेक करके देखते हैं यहाँ से, फिर हम आगे इसको डिस्कस करेंगे क्वेश्चन को। तो ये आपने यहाँ से हटा लिया और अब आप करते हैं फिर से रैंक की बात। तो स्टूडेंट अब हम इस केस में क्या करते हैं, ये वाला हिस्सा अपना लेके चलते हैं, ये आपका, और जो ये बीच वाला पोर्शन है जो हमने पहले लिया था इसको यहाँ से हमने हटा लिया। अब हमने थ्री बाई थ्री ऑर्डर का दूसरा लिया क्योंकि वो आपका जीरो आ चुका है। तो ये आपने लिया यहाँ से two three one two zero three four two six, तो ये हो जाएगा आपका यहाँ से टू, और ये टू यहाँ से गया ज़ीरो थ्री टू सिक्स, और ये बचा आपका माइनस का थ्री, यहाँ से बचता है आपका टू थ्री फोर सिक्स, और ये बचता है स्टूडेंट आपका वन, और ये बचता है टू ज़ीरो फोर टू। अब स्टूडेंट अगर आप निकालते तो ये बचेगा आपका टू। अब ये जीरो और सिक्स मल्टीप्लाई होकर कितना बच जाता है यहाँ से स्टूडेंट, माइनस का सिक्स बचेगा, इसे हम लिख लेते हैं यहाँ से, और ये सिक्स टू जा ट्वेल्व, फोर थ्री जा ट्वेल्व बचता है आपका यहाँ से, और ये आपका बचता है टू टू जा फोर, फोर जीरो से होगा, then यहाँ पे भी वन है तो मल्टीप्लाई करके वही आएगा। तो ये बचता है आपका माइनस का twelve, twelve minus twelve zero बच गया, ये भी जीरो हो जाता है, और प्लस का फोर जो लास्ट में उसे आप लिख लेते हैं यहाँ पे, ये वाला आपका यहाँ से कैंसिल हो जाता है। तो ये स्टूडेंट बचता है आपका माइनस का eight which is not equal to zero. मतलब कम से कम आपके पास, अगर मैं और निकालना चाहूँ थ्री बाई थ्री ऑर्डर के, अगर मैं और के साथ काम करना चाहूँ, कुछ और रो डिलीट वगैरह करके करना चाहूँ, अगर टू बाई टू, जब हमारे थ्री बाई थ्री ऑर्डर के सारे ओवर हो जाते हैं और सभी का जीरो आने लग जाता है, फिर हम टू बाई टू ऑर्डर के निकालते हैं। अगर टू बाई टू ऑर्डर का भी कम से कम एक माइनर एग्जिस्ट कर जाता है तो रैंक आपका हो जाता है टू, और अगर वो भी आपके टू बाई टू ऑर्डर के भी सारे जीरो हो जाते हैं तब आप इसका आंसर क्या देते हैं वन, क्योंकि कम से कम एक एलिमेंट तो आपके पास Matrix में ऐसा होता है जो कि क्या होता है नॉन जीरो होता है, तो आप उसका रैंक क्या दे देते हैं स्टूडेंट, वन दे देते हैं। तो थ्री बाई थ्री के सारे चेक करने हैं, फिर आप थ्री बाई थ्री के अगर अगर एक भी नॉन जीरो आ जाता है तो आप वहीं अपनी प्रोसेस को रोक देंगे और आपका रैंक क्या आ जाएगा स्टूडेंट यहाँ से थ्री। तो इस Matrix का जो रैंक है कम से कम एटलीस्ट बोलते हैं, तो इसका मतलब कम से कम अब एक चेक करना होता है, और चाहे आप जीरो आए ना आए उससे आपको कोई मैटर नहीं है। अब आपको टू बाई टू ऑर्डर के भी चेक करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि कम से कम आपको एक थ्री बाई थ्री ऑर्डर का जो है आपका माइनर मिल चुका है। तो इसका रैंक स्टूडेंट कितना हो जाता है आपका थ्री। तो स्टूडेंट मुझे लगता है ये दोनों एग्जाम्पल्स आपको क्लियर हो गए होंगे। अब हम क्या करते हैं, इसके थोड़े रिमार्क्स करते हैं। रिमार्क्स में क्या होगा, आपको काफ़ी क्लियर और हो जाएगा कि अगर रैंक किसी Matrix का निकाला जाता है या कुछ और डिफरेंट टाइप की Matrix हैं तो किस तरीके से काम करते हैं। और स्टूडेंट जब मेरी नेक्स्ट वीडियोस आएंगी तो उसमें मैं आपको और एग्जांपल्स देके इसको और क्लियर कर दूंगी। इसमें सिर्फ मैंने यहाँ पे दो एग्जांपल्स दिए और कुछ रिमार्क्स दिए आपको। तो स्टूडेंट फर्स्ट जो आपका इसमें दे रखा है rank of zero matrix is zero, कि अगर किसी भी जीरो Matrix है तो आपका पता है कोई भी नॉन जीरो एलिमेंट होगा ही नहीं और डिटर्मिनेंट की बात भी नहीं होगी यहाँ पे, क्योंकि वो भी जीरो ही आने वाला है। तो रैंक अगर जीरो Matrix का निकालते हैं तो क्या आता है, जीरो आता है। If A is non zero matrix then it has at least one non zero element in it and has at least a non zero minor of order one. मतलब मान लीजिए कोई नॉन जीरो Matrix है तो कम से कम एक नॉन जीरो एलिमेंट जरूर एग्जिस्ट करेगा, यानी कि वन ऑर्डर का कम से कम एक आपके पास क्या एग्जिस्ट कर जाएगा, माइनर एग्जिस्ट कर जाएगा। तो इसका मतलब हमेशा हर Matrix के लिए अगर आप लिखते हैं यहाँ से अपना रैंक ऑफ ए, हमेशा जो आपका फर्स्ट रिमार्क है, हमेशा रैंक ऑफ ए क्या होता है, या तो वन आता है या फिर वन से बड़ा आता है। वन से बड़ा उस केस में आ जाता है जैसे मान लीजिए टू बाई टू ऑर्डर की Matrix है और उसका डिटर्मिनेंट आप फर्स्टली निकालते हैं और नॉन जीरो आता है तो उसका रैंक टू आ जाता है। थ्री ऑर्डर की अगर कोई Matrix है और आप उसका डिटर्मिनेंट निकालते हैं और वो अगर आपका नॉन जीरो आ जाता है तो आपका उसका ऑर्डर थ्री हो जाता है रैंक। अगर थ्री ऑर्डर की है और अगर मान लीजिए थ्री ऑर्डर के डिटर्मिनेंट जीरो आ जाता है तो फिर आप टू ऑर्डर के माइनर चेक करते हैं और टू ऑर्डर का भी आपका मान लीजिए नहीं जीरो आता, डिटर्मिनेंट निकालते हैं जो सब सब Matrix है, तो उस केस में क्या होता है, रैंक टू हो जाता है। और अगर मान लीजिए टू ऑर्डर के भी सारे माइनस जीरो जाते हैं तो फिर कम से कम एक एलिमेंट जरूर एग्जिस्ट करता है जो कि नॉन जीरो होता है, क्योंकि नॉन जीरो Matrix है। तो इसका मतलब रैंक कम से कम वन तो एग्जिस्ट करेगा और वन से भी बड़ा हो सकता है, Matrix पे डिपेंड करता है, लेकिन वन तो एग्जिस्ट करेगा ही करेगा। इन किस केस में, जब आपकी नॉन जीरो Matrix होगी। जीरो Matrix का हमेशा जीरो होगा। तो स्टूडेंट इन्हें आप साथ साथ समझते हुए चलें, इससे क्या होगा, जब आप अपने एग्जाम्पल्स करेंगे, क्वेश्चंस करेंगे तो आपको काफ़ी क्लियर होंगे। If A is m by n matrix, मान लीजिए कोई भी ऑर्डर आपको दिया हुआ है तो rank of A less than equal to क्या होता है, मिनिमम ऑफ एम और एन। मान लीजिए आपकी थ्री बाय ऑर्डर की Matrix एग्जिस्ट करती है, इसका ऑर्डर कितना है, थ्री बाय फोर है। और अगर मान लीजिए हम रैंक की बात करते हैं तो हमेशा रैंक क्या होता है, किससे लेस देन इक्वल टू होता है, मान लीजिए इन दोनों में से मिनिमम कौन है, थ्री। तो रैंक हमेशा क्या होगा, अगर मान लो मैं रैंक ऑफ ए बात करूंगी हमेशा या तो थ्री होगा या थ्री से क्या होगा, कम, थ्री से लेस होगा, मतलब दोनों में से जो मिनिमम क्वांटिटी है तो उसके इक्वल होगा या फिर उससे क्या होगा स्टूडेंट, कम होगा। अब आप पिछला अपना क्वेश्चन देखिए जो आपने एग्जाम्पल किया, इसमें ऑर्डर कितना था आपका, थ्री बाय फोर था, तो आपका रैंक इस केस के हिसाब से कितना होगा, हमेशा less than equal to three होगा, या तो थ्री हो सकता है या फिर क्या होगा, थ्री से कम होगा। तो हमारा इस केस में आंसर कितना आया था स्टूडेंट, थ्री आया था। तो अब हम इसमें फिर से जो आगे वाले रिमार्क्स हैं वो कर लेते हैं। If I is an identity matrix of order n, अगर कोई आइडेंटिटी Matrix दी हुई है आपको जिसका ऑर्डर एन है तो उसका हमेशा जो आप रैंक निकालेंगे, मैंने इसको रो से डिनोट कर रखा है, यानी कि पी जो रो ऑफ आई है वो इक्वल्स टू किसके आएगा, एन के। तो स्टूडेंट इसके लिए आप एग्जाम्पल्स यहाँ पे कर सकते हैं। ये आपने यहाँ पे लिखा, मान लीजिए ए कोई आपने सॉरी आइडेंटिटी Matrix लिखनी है अब आपको यहाँ पे, तो आपने आइडेंटिटी Matrix अपनी लिखी, थ्री ऑर्डर की मान लीजिए आपने लिख ली जीरो वन जीरो और जीरो जीरो वन, तो इसमें आपके देखेंगे नॉन जीरो रोज और नॉन जीरो कॉलम्स कितने, थ्री, और इसका ऑर्डर भी कितना है थ्री। इसका डिटर्मिनेंट निकालेंगे तो क्या आएगा, वन आएगा, which is not equal to zero. इसका मतलब आपका ये जो इसका रैंक कितना होना चाहिए स्टूडेंट, थ्री। तो रैंक की अगर हम बात करते हैं किसी भी आइडेंटिटी Matrix की, जितना कि उसका ऑर्डर होता है हमेशा वही क्या होता है स्टूडेंट, उसका रैंक आता है, क्योंकि उसमें उतने ही non zero non zero rows या नॉन जीरो कॉलम्स एग्जिस्ट करते हैं। तो यहाँ से रैंक ऑफ I student कितना हो जाएगा, थ्री। अगर मान लीजिए आप टू बाई टू ऑर्डर की लिखते हैं तो इसका भी अगर आप डिटर्मिनेंट निकालते हैं तो नॉन जीरो आता, और इसका ऑर्डर कितना है स्टूडेंट टू। और अगर इसमें हम वैसे भी देखते हैं तो non zero rows non zero columns की बात करें तो कितने हैं, टू हैं, और डिटर्मिनेंट टू ऑर्डर है और नॉन जीरो है, इसका मतलब इसका रैंक कितना हो जाएगा स्टूडेंट टू। तो आपने देखा कि जितने ऑर्डर की आइडेंटिटी Matrix होती है उतना ही उसका क्या आ जाता है, रैंक आ जाता है। तो स्टूडेंट मुझे लगता है ये रिमार्क भी आपको क्लियर हो गया होगा। फिर rank of A is equals to rank of transpose of A. मान लीजिए कोई Matrix दी हुई है, आपने उसका रैंक निकाल दिया, फिर आप उसका ट्रांसपोज करते हैं। देखिए ट्रांसपोज करने से सिर्फ क्या होता है, आपके जो रोज हैं वो कॉलम्स में चेंज हो जाते हैं एंड कॉलम्स रोज में चेंज हो जाती हैं, तो इससे तो कुछ मैटर करेगा नहीं। आप फिर से वही सब Matrix वगैरह बनाएंगे अपनी, उनका डिटर्मिनेंट फाइंड करेंगे, तो आप ये देखेंगे कि ट्रांसपोज का चाहे आप रैंक निकालें Matrix के, चाहे Matrix ओरिजिनल का जो ओरिजिनल Matrix है, हमेशा दोनों का रैंक क्या आता है, सेम आता है। The rank of diagonal matrix is equal to the number of non zero elements in the diagonal. मतलब अगर कोई डायगोनल Matrix है, डायगोनल Matrix में क्या होता है, जो डायगोनल एलिमेंट्स होते हैं वही एग्जिस्ट करते हैं और बाकी सब क्या हो जाते हैं स्टूडेंट, जीरो। तो हमेशा वो किसके इक्वल आएगा, जो number of non zero elements होंगे किसी के डायगोनल में। या आप आइडेंटिटी Matrix से भी सीख रहे हैं, क्योंकि इसमें एक डायगोनल Matrix से सारे एलिमेंट्स सेम है, वो मैटर नहीं करता है यहाँ पे एलिमेंट्स में। लेकिन हमने देखा कि नॉन जीरो एलिमेंट्स थे किसने इसके अंदर, डायगोनल्स में तीन एलिमेंट्स हैं, तो इसका इसका रैंक कितना है स्टूडेंट, थ्री। इसी तरीके से इसके डायगोनल में कितने एलिमेंट्स हैं, टू बाई टू ऑर्डर की Matrix है, तो कितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं, जो टू एलिमेंट्स हैं, और इसका रैंक भी कितना आया, टू। इसी तरीके से अगर आप कोई और भी लिखते हैं तो मान लीजिए मैंने ए लिख ली यहाँ पे, तो ए Matrix आपने लिखी वन फोर सेवन, ये आपके ज़ीरो, ये ज़ीरो, ये ज़ीरो एंड ये ज़ीरो। तो इसमें number of non zero elements कितने हैं स्टूडेंट, थ्री, जो कि डायगोनल एलिमेंट्स हैं। देखिए एक बार इसे आप दोबारा पढ़िए कि the rank of diagonal matrix is equal to the number of non zero elements. जो नॉन जीरो एलिमेंट्स डायगोनल में होंगे ना, उतना उसका रैंक होगा, उसके इक्वल आएगा। अब मान लीजिए इसका अगर आप क्या निकालते हैं, यहाँ से डिटर्मिनेंट निकालते हैं। वैसे भी अगर आप डिटर्मिनेंट किसी भी डायगोनल Matrix का निकालते हैं तो डायगोनल एलिमेंट्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका क्या आ जाता है, डिटर्मिनेंट। तो ये हो जाएगा सेवन फोर जा कितना हो जाता है आपका ट्वेंटी एट, क्योंकि देखिए मान लीजिए आप वन को लिखते हैं तो ये केस कितना होने वाला है, ट्वेंटी एट आएगा। और अगर आप जीरो के साथ कोई भी माइनर मल्टीप्लाई करें, इसके साथ कोई माइनर मल्टीप्लाई करें, हमेशा क्या आएगा, जीरो। तो आपको ये ध्यान रखना है कि जब भी आप किसी डायगोनल एलिमेंट्स, जो डायगोनल Matrix है उसका डिटर्मिनेंट निकालते हैं तो हमेशा किसके इक्वल आता है स्टूडेंट, वो उसके जो डायगोनल एलिमेंट्स है ना, अगर उन सबको आप आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका डिटर्मिनेंट किसके इक्वल आ जाएगा यहाँ से ट्वेंटी एट के। तो ध्यान रखना है, ये हर Matrix में यूजफुल है आपके लिए कि डिटर्मिनेंट ऑफ ए हमेशा क्या होता है, जो डायगोनल एलिमेंट्स होते हैं उनको मल्टीप्लाई करके क्या आ जाता है, डायगोनल Matrix की बात हो रही है सिर्फ यहाँ पे।
तो हमेशा डायगोनल एलिमेंट्स को अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे, जो डायगोनल Matrix दी हुई है सारे डायगोनल एलिमेंट्स आपने ले लिए, मल्टीप्लाई किया, वो किसके इक्वल आ जाएगा, डिटर्मिनेंट ऑफ ए के। तो इसका डिटर्मिनेंट आपका आ गया twenty eight which is not equals to zero. तो इसका मतलब इसका रैंक कितना हो जाएगा स्टूडेंट, थ्री, क्योंकि number of non zero elements जो कि डायगोनल में थे कितने थे, तीन थे। तो स्टूडेंट मुझे लगता है ये रिमार्क भी आपको क्लियर हो गया होगा। उसके बाद है the rank of matrix is greater than equal to R, कि जो rank of matrix है greater than equal to R if there is at least, मतलब greater than equal to R किस केस में है, if there is at least one R rowed minor, कि कम से कम एक are road minor आपके पास एग्जिस्ट करता है which is not equal to zero. मतलब rank of matrix या तो आर या तो आर से ग्रेटर, किस केस में, अगर आपके पास कम से कम एक आर रो का माइनर एग्जिस्ट करता है, मतलब आर ऑर्डर का अगर आप माइनर निकालेंगे वो एग्जिस्ट करता है which is not equal to क्या होना चाहिए आपके पास, जीरो होना चाहिए। जैसा कि अभी आपने निकाला कि अगर आप अपने एग्जाम्पल्स को चेक करते हैं तो अगर हम इस एग्जाम्पल की बात करते हैं तो हमने ये Matrix का ऑर्डर कितना था, थ्री बाय फोर, तो इसके पास कम से कम एक थ्री ऑर्डर की थ्री बाय थ्री मतलब हमारे पास माइनर एग्जिस्ट कर गया था, जिसका Matrix का ऑर्डर कितना था स्टूडेंट, थ्री बाय थ्री था, कम से कम एक आपके पास एग्जिस्ट कर रहा था, तो इसका ऑर्डर कितना आया था स्टूडेंट, थ्री आया था। मतलब अगर आपने रैंक की बात की वहाँ पे आर, तो ग्रेटर देन इक्वल टू कम से कम एक या एक से ज़्यादा आपके पास एग्जिस्ट कर सकते हैं, या तो ग्रेटर हो सकता है आर से या उससे क्या हो सकता है ग्रेटर देन इक्वल टू भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है। उस केस में क्या होगा, आर ऑर्डर का कम से कम एक तो आपके पास माइनर एग्जिस्ट करेगा, जैसे कि यहाँ पे थ्री रोड जो आप बोल सकते हैं माइनर एग्जिस्ट करता है, कम से कम एक करता है, एक से ज़्यादा भी कर सकता है। तो स्टूडेंट अब हम कर लेते हैं इसका रिमार्क अगला जो कि आपको दिया हुआ है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा greater than equal to R होगा, ग्रेटर भी हो सकता है, इक्वल टू are भी हो सकता है, लेकिन कम से कम एटलीस्ट एक आर रो का माइनर उसके पास जरूर एग्जिस्ट करेगा, जिसका कि आपने डिटरमिनेंट निकाला था जो किसके इक्वल आया था, not equal to zero, जो कि आपने एग्जाम्पल में भी किया है। If every minor of order R plus one of A vanishes then row of A less than equal to R. मान लीजिए मैंने बोला कि अगर then आपको बोला गया कि अगर किसी Matrix के रैंक की बात हो रही है less than equal to R, किस केस की बात हो रही है, अगर मान लो आर प्लस वन ऑर्डर के सारे माइनर आपके क्या हो जाए, वैनिश हो जाए। मान लीजिए कि आपका यहाँ पे जो रैंक है वो क्या है, less than equal to three है, तो इसका मतलब जो फोर ऑर्डर के फोर ऑर्डर के जितने भी माइनर्स होंगे वो क्या हो जाएंगे स्टूडेंट आपके जीरो हो जाएंगे। ये बात तो क्लियर है। वैसे भी अगर आप फोर ऑर्डर की कोई Matrix लेके चलते हैं और फोर ऑर्डर का आपका कितना हो जाता है डिटर्मिनेंट निकाल के जीरो आ जाता है, उस केस में आप थ्री थ्री ऑर्डर के चेक करते हैं, फिर टू ऑर्डर के चेक करते हैं और फिर एक नॉन जीरो एलिमेंट तो आपके पास एग्जिस्ट करता ही है। इसका मतलब अगर फोर ऑर्डर की कोई Matrix है और उसका डिटर्मिनेंट अगर जीरो आ जाता है तो उसका फिर जो आपका रैंक है वो किस हिसाब से होगा, या तो थ्री होगा या फिर क्या होगा, थ्री से कम होगा। इसका मतलब थ्री से ज़्यादा ऑर्डर वाले उसके माइनर्स क्या होंगे, जीरो। यानी कि फोर ऑर्डर का जब आपने डिटर्मिनेंट निकाला तो स्टूडेंट उस केस में क्या आया, जीरो आया। इसका मतलब फोर से जो कम वाले हैं आप उनको चेक करेंगे, यानी कि मान लो अगर उस Matrix का रैंक थ्री भी हो गया, थ्री ऑर्डर के माइनर सारे एक एक भी आपको नॉन जीरो मिल गया, तो इसका मतलब थ्री से बड़ा थ्री प्लस वन करते हैं तो कितना आता है, फोर। फोर ऑर्डर वाला उसका माइनर यानी कि जो डिटर्मिनेंट है वो क्या आता है स्टूडेंट, जीरो आता है। ये सिर्फ मैंने एक एग्जाम्पल के थ्रू बताया है। तो आने वाली वीडियोस में जब हम इसके मोर एग्जाम्पल्स करेंगे तो इन रिमार्क्स को आप फिर से फिर से एक बार अगर समझेंगे तो मुझे लगता है काफ़ी क्लियर हो जाएंगे। और मुझे लगता है ये वाला भी आपको क्लियर हो गया होगा कि मैंने जो एग्जाम्पल आपको फोर ऑर्डर की Matrix का दिया, अगर इसका डिटर्मिनेंट जीरो होता है और अगर इसका रैंक थ्री एग्जिस्ट कर जाता है कि कम से कम एक थ्री ऑर्डर का माइनर आपके पास एग्जिस्ट करता है, तो आपने देखा कि थ्री प्लस वन एक जो आप नेक्स्ट माइनर निकालते हो फोर ऑर्डर का निकालते हो तो वो उस केस में क्या आता है स्टूडेंट, जीरो। वही इसमें बोला गया है कि अगर आर या आर से छोटा आपका रैंक है, less than equal to R है, तो आर से जो एक भी आप बड़ा करते हो, जो ऑर्डर का माइनर निकालते हो, वो हमेशा सारे के सारे क्या हो जाएंगे, वैनिश हो जाएंगे। अगर वैनिश नहीं होते तो उसका ऑर्डर तो आर प्लस वन ही होना चाहिए था। वैनिश होते हैं तभी हम नीचे की तरफ जाने लगते हैं, लोअर वाले माइनर्स को चेक करते हैं। तो स्टूडेंट मुझे लगता है मेरे एग्जाम्पल से और जो ये डिस्कशन हमने किया है, एग्जाम्पल वगैरह दिए हैं, रिमार्क्स पढ़े हैं, इससे आपको काफ़ी कुछ rank of matrix clear हो गया क्लियर हुआ होगा। लेकिन फिर भी आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं अगर आपको कुछ इसमें क्लैरिटी नहीं हुई है कोई डेफिनेशन में, तो फिर से मैं और एग्जाम्पल्स और मुझे इसमें समझाने के लिए काफ़ी आपको एग्जाम्पल्स जो नेक्स्ट वीडियोज़ होंगी मैं उनमें काफ़ी इनमें एग्जाम्पल्स आपको करवाऊंगी, जिससे आपको rank of matrix और क्लियर हो जाएगा। तो स्टूडेंट आने वाली वीडियोज़ में हम नेक्स्ट जो अपने एग्जाम्पल्स को करेंगे। Thanks.